इस फिल्म की कहानी एक ऐसी औरत पर आधारित है जिसका पति एक जंग में घायल हो जाता है और फिर अपनी पत्नी की पेलम पेली नहीं कर पाता और फिर उसकी पत्नी हवस मिटाने के लिए अपने नौकर का सहारा लेने लग जाती है। इसके बाद कहानी में आगे क्या होता है वो आज हम इस एक्सप्लेनेशन में देखने वाले हैं। और आज हम जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाले हैं उसका नाम Lady Chatterley's Lover, जो कि रिलीज हुई थी 1981 में। मूवी की शुरुआत में घोड़ों की रेस दिखाई जाती है जिसे क्लिफर्ड नाम का एक आदमी जीत जाता है। फिर वो ये खुशखबरी देने अपनी वाइफ कोनी के पास जाता है। अब इस रेस को जीतने की खुशी में क्लिफर्ड शाम को घर में पार्टी ऑर्गेनाइज करता है। पार्टी में क्लिफर्ड अपनी वाइफ के साथ एंजॉय कर ही रहा होता है, तभी उसको खबर मिलती है कि इंग्लैंड और जर्मनी के बीच जंग छिड़ गई है और इस वजह से क्लिफर्ड को अगली सुबह ही सेना में वापस जाना पड़ता है। क्लिफर्ड जर्मनी के खिलाफ जंग लड़ ही रहा होता है और तभी कहीं से एक ग्रेनाइट उसके पास आकर गिरता है और वो घायल हो जाता है और इस वजह से उसके पेट के नीचे का पूरा हिस्सा पैरालाइज हो जाता है। अब क्लिफर्ड चल नहीं सकता था तो हमेशा एक व्हीलचेयर पर ही रहता था और उसकी वाइफ कोनी उसका ख्याल रखती थी। पैरों के साथ साथ क्लिफर्ड का पप्पू भी पैरालाइज हो जाता है। छोटा चेतन खड़ा न होने की वजह से कोनी की प्यास नहीं बुझा पाता था। अब क्लिफर्ड एक दिन कोनी को बोलता है कि तुम मेरी वजह से अपनी बाकी की लाइफ बर्बाद मत करो, अगर तुम्हें कोई लड़का पसंद आता है तो तुम मुझसे प्यार कर सकती हो, इसके अलावा अगर तुम्हारा बच्चा भी होगा तो मैं उसे अपना वारिस बना लूंगा। लेकिन कोनी उसे साफ मना कर देती है। फिर वहां पर उनका गेटकीपर ओलिवर आ जाता है। क्लिफर्ड ओलिवर को घर तक छोड़ने के लिए बोलता है। ओलिवर की नज़र कोनी पर पड़ती है और एक झलक में ही वो उसका दीवाना हो जाता है। जाते समय भी वो बार बार मुड़कर कोनी को देखता रहता है। एक दिन अचानक से क्लिफर्ड की तबीयत खराब हो जाती है तो वो जल्दी से डॉक्टर को बुलाने के लिए कहता है। तभी वहाँ पर एक नर्स आती है जिसका नाम मिस बोल्टन होता है और वो क्लिफर्ड का इलाज करने लग जाती है। इसके बाद क्लिफर्ड कोनी को बोलता है कि तुम ओलिवर के पास जाकर देखो कि मुर्गी ने अंडे अच्छे दिए या नहीं। अब कोनी अपने पति की बात मानकर ओलिवर के पास जाती है जो कि जंगल के बीच एक केबिन में रहता है। वहां पहुंच के कोनी देखती है कि ओलिवर अपने पूरे कपड़े उतार कर नहा रहा होता है। अब उसके तन बदन में आग लग जाती है। फिर ज़्यादा हवस बढ़ने और खुद पर से कंट्रोल ना कर पाने की वजह से वो ओलिवर से बिना मिले ही घर आ जाती है और क्लिफर्ड के पूछने पर वो बताती है कि वो मिला ही नहीं। अब रात को जब कोनी सोने जाती है तब उसको बार बार ओलिवर के ही ख्याल आते हैं और वो ओलिवर को देखकर इमेजिन करने लग जाती है कि ओलिवर उसके साथ गपागप कर रहा है। वो पूरी रात ओलिवर और उसके औजार के बारे में सोचती रहती है और साथ साथ उसको इमेजिन करते हुए अपने मौत के कुएं में हाथ भी डाल देती है। अगले दिन क्लिफर्ड फिर से कोनी को अंडे देखने के लिए भेजता है और इस बार जब वो ओलिवर के पास जाती है तो ओलिवर उससे ढंग से बात नहीं कर पाता। ओलिवर कोनी की हरकतों से समझ गया था कि कोनी चरम सुख की प्राप्ति चाहती है। कोनी भी उसके बिहेवियर से गुस्सा हो जाती है और वहां से चली जाती है। अगले दिन कोनी और ओलिवर वापस मिलते हैं। तब ओलिवर उसे एक चाबी देता है और बोलता है कि अब तुम कभी भी अंडे देखने आ सकती हो। अब इसके बाद कोनी हमेशा ही ओलिवर के केबिन में पहुंच जाती थी और अंडों के बहाने ओलिवर को देखती थी। एक दिन ओलिवर अंडों से निकले चूजे कोनी को दिखाता है तो कोनी रोने लग जाती है। तब कोनी उसको बताती है कि उसके कोई भी बच्चा नहीं है और क्लिफर्ड को देखकर लगता नहीं कि कभी होगा भी। और इसके बाद ओलिवर उसके पास आता है और उसे गले लगा लेता है। अब दोनों धीरे धीरे गर्म होने लग जाते हैं।
और वहीं पर गपागप शुरू कर देते हैं। लेकिन गपागप के बाद कोनी को गिल्टी फील होता है और वो वहाँ से भग जाती है और भाग कर वापस घर आ जाती है। मिस बोल्टन भी उसको ओलिवर के पास से आते हुए देखती है। अब इसके बाद कोनी बहुत दिनों तक ओलिवर से नहीं मिली। वो उसे प्यार तो करती थी, लेकिन ये सब उसे गलत भी लगता था। उधर ओलिवर भी कोनी से मिलने के लिए तड़प रहा होता है। वो एक दिन घर पर भी आ जाता है मिलने के लिए, लेकिन वहाँ कोनी तो नहीं मिलती। मिस बोल्टन जरूर उसको देख लेती है। एक दिन कोनी घर के बाहर बैठी होती है, तब ओलिवर वहाँ आ जाता है। फिर ओलिवर उससे पूछता है कि क्या हमने जो कुछ भी किया वो गलत है? तब कोनी उसको मना करती है। फिर दोनों वहाँ से जंगल चले जाते हैं और फिर जंगल में मंगल करते हैं। इसके कुछ दिनों बाद कोनी फिर ओलिवर के पास जाती है और उसे कहती है कि मुझे एक बच्चा चाहिए। ओलिवर फिर उसे क्लिफर्ड के बारे में पूछता है। तब कोनी बताती है कि इस बारे में क्लिफर्ड से बात करी थी और वो मेरे बच्चे को वारिस भी बना देगा। फिर ओलिवर कोनी से पूछता है कि क्या हम दोनों के बारे में क्लिफर्ड को पता है? तब कोनी बोलती है नहीं, लेकिन वो ये भी बोलती है कि वो उसके बिना नहीं रह सकती। फिर ओलिवर बच्चे के लिए मान जाता है और कोनी को बोलता है कि इसके लिए तुम्हें एक रात मेरे साथ रुकना पड़ेगा। इसके बाद कोनी जब घर जाती है तो मिस बोल्टन को कोनी के बालों से एक तिनका मिलता है और वह समझ जाती है कि ये फिर से ओलिवर के साथ मुंह काला करवा के आ रही है। इन सब के बावजूद भी वो ओलिवर से मिलती रहती है और वो उसको आज रात रुकने का बोल देती है। वो उससे ये भी बोलती है कि मैं तुम्हारी पत्नी बनने को तैयार हूँ, लेकिन क्लिफर्ड को नहीं छोड़ सकती क्योंकि उसको मेरी ज़रूरत है। ओलिवर फिर उसे बोलता है कि अगर क्लिफर्ड को हमारे बारे में पता चलेगा तो वो तुम्हें छोड़ देगा, क्योंकि कोई पति नहीं चाहेगा कि उसका वारिस एक नौकर का बेटा हो। फिर कोनी घर आ जाती है। घर आती है तो वह देखती है कि क्लिफर्ड बाहर ही बैठा होता है। फिर कोनी बाहर बैठने का कारण पूछती है तो क्लिफर्ड उसको बताता है कि मैं सनसेट देख रहा था। यहाँ पर क्लिफर्ड ऐसे प्रिटेंड कर रहा था कि उसे कुछ पता नहीं है, पर उसे कोनी और ओलिवर के बारे में सब पता था। अगली रात कोनी क्लिफर्ड के सोने के बाद में ओलिवर के पास जाती है, जहां वो दोनों एक ही घर में जाते हैं और वहां पर दोनों गपागप करते हैं। दूसरी तरफ क्लिफर्ड की भी नींद खुल जाती है और फिर वो कोनी को देखने के लिए उसके रूम में चला जाता है, लेकिन वहां वो देखता है कि कोनी अपने कमरे में नहीं होती। सुबह होते ही कोनी घर आ रही होती है। क्लिफर्ड सामने बैठा होता है। कोनी क्लिफर्ड के कुछ बोले उससे पहले ही बोल पड़ती है कि तुमने ही तो कहा था कि अपने लिए किसी आदमी को पसंद करने के लिए। तब क्लिफर्ड उसको बोलता है कि मैंने ये नहीं बोला था कि तुम किसी नौकर के साथ में भी गपागप कर लो और अगर तुम प्रेग्नेंट हो गई तो एक नौकर का बच्चा मेरा वारिस बनेगा। इसके बाद क्लिफर्ड कोनी को वेनिस भेज देता है और ओलिवर को भी काम से निकाल देता है। फिर कोनी को पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट हो गई है तो वापस क्लिफर्ड के पास आ जाती है। वहां आने पर पता चलता है कि क्लिफर्ड ने ओलिवर को काम से निकाल दिया और फिर कोनी क्लिफर्ड पर बहुत ज़्यादा गुस्सा करती है और फिर ओलिवर को ढूंढने के लिए निकल जाती है। मूवी के लास्ट सीन में कोनी ओलिवर को ढूंढ लेती है और उसको बताती है कि मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। कोनी ओलिवर को साथ रहने के लिए भी बोलती है। ओलिवर फिर कोनी को बोलता है कि तुम्हें एक बच्चा और वारिस मिल गया है, अब तुम यहाँ से चली जाओ। कोनी फिर उससे शादी करने को बोलती है और फिर ओलिवर मान जाता है और दोनों एक साथ रहने लग जाते हैं और कुछ इस तरह से ये मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये मूवी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही और एक्सप्लेनेशन देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।